तो प्रशासन क्या वो अपनी जनता कुछ गाँव की करेगी, अपने हिसाब से करेगी फिर।
पक्का जनता करेगी, कानून को भी हाथ में ले लेगी क्या?
जी पक्का ले ही लेगी तो नहीं प्रशासन करेगी तो गाँव की जनता इतना गुस्से में है, प्रशासन पे विश्वास करके बैठी है।
क्षेत्र के लोग कह रहे हैं कि दो मिनट का समय दीजिए ना जी, अभी न्याय कर देंगे हम।
जी गाँव वाले तो एक उठा ले जाएँगे इस हिसाब से तो इतनी
था जैसे लग रहा है कि मेडल जीत के आए हैं, गोल्ड मेडल जीत के आए हैं। अरे आप ऐसे अपराधियों को तो बीच चौराहे पे जैसे जानकारी मिल रही है कि कॉल डिटेल्स अगर इनकी निकली है, शायद जानकारी मिले कि सारा उसी ने खेल खेला है, इसमें कितनी सच्चाई है?
जी सर, उससे हत्या के पहले उसने चार चार घंटे फ़ोन पे बात किया था, जो हत्यारा है वो एस I से।
जी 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 भैया ये बताइए, ऐसे मतलब ले जाया जा रहा था जैसे लग रहा है कि गोल्ड मेडल जीत के आए हैं, पाकिस्तान में आतंकवादियों को मार के आया हुआ है, उस तरह से लेके जाया जा रहा था।
जी। जी ऐसे लग रहा जी ऐसा लग रहा है कि वो सरहद पे पाकिस्तानियों को मार के ऐसा आया, सीना सीना चौड़ा करके आ रहा था, उसको तो वहीं गोलियों से भून देना चाहिए था।
जी जी साथियों नमस्कार, मैं जौनपुर में हूं और अपराधी के घर पे मैं पहुंच चुका हूं, जहां पे किस तरह से धराधार तलवार से आ, हमला कर दिया जाता है। यही वो अपराधी का घर है, आप देख सकते हैं। ये अपराधी के घर के ठीक मैं बाहर खड़ा हूं। यहाँ पे पुलिस की टीम लगाई गई है ताकि कोई वाद विवाद और न हो, किसी प्रकार का कोई ऐसा और न हो। लगातार यहाँ पुलिस की टीम लगी हुई है। उत्तर प्रदेश पुलिस टीम को मैं धन्यवाद देता हूँ कि लगातार आप लोगों ने जो ड्यूटी की गाइडलाइन है उसे फॉलो किया। सभी पुलिस वाले वैसे नहीं होते, बहुत से पुलिस वालों की बहुत सी शिकायतें सुनी जाती हैं, बहुत से पुलिस वाले अच्छे भी हैं, मैं सैल्यूट भी करता हूं और उत्तर प्रदेश पुलिस को मैं धन्यवाद भी देता हूं। आपने देखा होगा बहुत से लोगों ने ऐसा भी इस तरह के भी मामले यहाँ पे आए हैं कि कहीं ना कहीं पुलिस को सब कुछ पता था, जहाँ के एस एच ओ हैं उनको सारा चीज़ की जानकारी दी गई थी, लेकिन उन्होंने अगर गंभीरता से इस मामले को लिया होता तो इतना मामला तूल नहीं पकड़ता। ये देख सकते हैं प्लानिंग शायद इसी घर में हो रही थी। यहाँ सारे चीज़ तोड़ फोड़ भी किए गए हैं, देख सकते हैं बोर्ड बोर्ड है, यहाँ सारे तोड़ फोड़ भी किए गए हैं। और लोग बताते हैं कि यहाँ से धराधार तलवार लेके निकलते हैं, यहाँ से लोग बताते हैं इसी तरह से दौड़ते हुए जाते हैं और वहाँ से पीछे से गला रेत दिया जाता है। ये वो जगह है, मैं बता दूं आपको, लोगों ने बताया, जानकारी के अनुसार मैं बता रहा हूँ, लोग बताते हैं कि यहाँ से अपराधी, जैसे आपने फिल्मों में सीन देखा होगा, जिस तरह से फिल्म में सीन होती है, फिल्मों में ये स्टाइल देखी होगी, लोग बताते हैं कि यहाँ से निकलते हैं और वहीं पे anurag yadav मौजूद रहते हैं और पीछे से वार कर दिया जाता है। लेकिन लोगों की मांग है कि ये घर गिरेगा कब, कब गिरेगा घर, बुलडोजर का इंतजार लोग कर रहे हैं। अगर ऐसे अपराधियों को छोड़ा गया तो आए दिन इस तरह की घटनाएं होंगी, आए दिन भाइयों का जान गंवाना पड़ेगा। वही वो जगह है, मैं अपने कैमरा पर्सन से कहूँगा यहाँ से ठीक से मैं दिखाने की कोशिश करूँगा।
अगर ऐसे अपराधियों को अगर अब न्याय मिलेगा, अगर यमराज के पास भेजा गया, ऐसे लोगों का तो इनकाउंटर होना चाहिए। चाचा जी यहाँ मौजूद हैं, इनसे हम कुछ सवाल करने की कोशिश करेंगे। चाचा जी यहाँ पहुँचे हैं, जो ये दृश्य देखने को दिख रही है, यहाँ से लोग बताते हैं फिल्मों वाली सीन, यहाँ से अपराधी एकाएक जाता है और तलवार से हमला कर देता है। क्या लगा, क्या दिखा आपने?
बहुत ही निंदनीय घटना है। मैं आज लगभग पाँच छः दिनों से, सात दिनों से सुन रहा हूँ। मैं आपको सही बताऊँ कि मैं हिम्मत नहीं जुटा पा रहा था कि मैं चलूँ और मिल सकूँ इस परिवार से। बहुत कष्ट हो रहा था। मानव जीवन में मानव जीवन बड़े भाग्य और किस्मत से मिलता है। मानव जीवन इतना गिर जाएगा कि छोटी छोटी चीज़ों के लिए अपनी मानसिकता को इतना दूषित कर लेगा, ये आ, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि हर व्यक्ति को, चूँकि मानव जीवन बड़े भाग्य और किस्मत से मिलता है, मानव को स्वयं अपने भाव को, एक इंसान को मैं चाहता हूँ कि इंसान पहले बने वो। सबसे पहले करोड़पति, अरबपति, बिजनेसमैन या I S P C S, doctor, engineer, जज, कमिश्नर कुछ नहीं बने बनाए लोग। हर परिवार से मैं चाहता हूँ, हर माँ बाप से चाहता हूँ कि सबसे पहले अपने बच्चों को इंसान बनाए, उसको सद्बुद्धि दे ईश्वर कि कम से कम छोटी छोटी चीज़ों के लिए ऐसी हरकतें न करे। सब चीज़ यहीं पड़ा रह जाएगा, कुछ कोई लेके नहीं जाएगा। मैं चाहता हूँ कि कम से कम सब लोग एक दूसरे से मिलजुल के रहें। और इतनी बड़ी जो घटना हुई है कि एक छोटा सा भाई और पांच पांच बहनें, माँ बाप, और एक मैं आया तो देखा एकदम कच्चा मकान है। इनके पास रहने के लिए और खाने पीने के लिए कायदे से समुचित व्यवस्था नहीं है। और आज इतने दिनों के बाद, इतना दिन बीत जाने के बाद भी अभी तक शासन प्रशासन जिस ढंग से एक्शन लेना चाहिए था, हमको लगता है कि शायद उस ढंग से नहीं ले पाया। अब तक तो सही बात मैं बताऊं कि अब तक तो मुख्यमंत्री जी को स्वयं इस पे संज्ञान लेके स्वयं आना चाहिए था।
अब बहुत बहुत अच्छी बात कही चाचा जी, आप गांधीवादी विचारधारा के हैं, लेकिन ऐसा ये जमाना नहीं है, ये अपराधी का घर है। भैया आप मौजूद थे उस टाइम?
जी अनुराग के हम कोच हैं, हम उस टाइम मौजूद नहीं थे, उस टाइम अपने घर पे थे हम।
जी।
हमें सूचना मिली तो मैं तुरंत आ गया तो देखा ऐसी घटना हो गई है।
अब भैया चलते चलते बात करेंगे, या बार बार मुझे ये कहना पड़ रहा है कि ऐसे अपराधियों को अगर संरक्षण दिया जाएगा, दरोगा जी को ऐसे लेके जाया जा रहा है जैसे लग रहा है भैया थोड़ा आ जाएंगे, ऐसे ले जाया जा रहा था जैसे लग रहा है कि मेडल जीत के आए हैं, गोल्ड मेडल जीत के आए हैं। अरे आप ऐसे अपराधियों को तो बीच चौराहे पे जैसे जानकारी मिल रही है कि कॉल डिटेल्स अगर इनकी निकली है, शायद जानकारी मिले कि सारा उसी ने खेल खेला है, इसमें कितनी सच्चाई है?
जी सर, उससे हत्या के पहले उसने चार चार घंटे फ़ोन पे बात किया था।
जी।
जो हत्यारा है वो एस I से।
जी। जी।
जी।
भैया ये बताइए, ऐसे मतलब ले जाया जा रहा था जैसे लग रहा है कि गोल्ड मेडल जीत के आए हैं, पाकिस्तान में आतंकवादियों को मार के आया हुआ है, उस तरह से लेके जाया जा रहा था।
जी, ऐसे लग रहा जी ऐसा लग रहा है कि वो सरहद पे पाकिस्तानियों को मार के ऐसा आया सीना सीना चौड़ा करके आ रहा था।
जी। जी।
उसको तो वहीं गोलियों से भून देना चाहिए था वैसे ही।
जी। फिर ये बताइए, ऐसे अपराधी फिर बाहर आएंगे, फिर अगल बगल के लोग को मार देंगे, ये बगल में जो घर दिख रहा है उसको भी मार देंगे, ये भाई लोग आए हैं उसको भी मार देंगे, कल हमको भी मरवा देगा, है ना?
जी जी वो तो वो आतंकी किस्म का था वो।
ऐसा कदमवादियों को छोड़िएगा तो फिर हमको भी मरवा देगा ना।
जी जी वो छूटने के बाद तो किसी को भी मार सकता है।
जी।
ऐसे लोग को तो पनपने नहीं देना चाहिए, तुरंत ख़त्म कर देना चाहिए।
फिर यह कहाँ से चूक हो रही है, इतनी बड़ी चूक कहाँ से हो रही है?
इसे प्रशासन की चूक हो रही है कि जल्द से जल्द निर्णय लेना चाहिए।
जी। अच्छा, पुलिस का क्या सहयोग है, शासन प्रशासन का क्या सहयोग है?
शासन प्रशासन तो यहाँ पे लगी हुई है कि घटना ना हो, कोई वारदात ना हो पाए, अपनी सुरक्षा में लगे हुए हैं।
जी। जी। क्या उम्मीद है ये घर ढहेगा?
जी विश्वास है कि गिरेगा।
अगर नहीं ढहेगा तो क्या कीजिएगा?
नहीं रहेगा तो प्रशासन क्या वो अपनी जनता कुछ गांव की करेगी, अपने हिसाब से करेगी फिर।
पक्का जनता करेगी, कानून को भी हाथ में ले लेगी क्या?
जी पक्का ले ही लेगी तो नहीं प्रशासन करेगी तो गांव की जनता इतना गुस्से में है, प्रशासन पे विश्वास करके बैठी है।
क्षेत्र के लोग कह रहे हैं कि दो मिनट का समय दीजिए ना जी, अभी न्याय कर देंगे हम।
जी गांव वाले तो एक उठा ले जाएंगे इस हिसाब से तो इतनी इतनी जनता है सब।
जी। जी।
जी।
चलिए अब हम विराम लेना चाहेंगे। आपने सुना गांव के लोगों का ऐसा कहना है कि अगर दो मिनट का समय मिले, और ये क्षेत्र के लोग भी कह रहे हैं, देखने के लिए आ रहे हैं, कह रहे हैं कि दो मिनट का समय दीजिए, अगर शासन के बस का नहीं है, प्रशासन के बस का नहीं है, जज साहब के बस का नहीं है, दो मिनट समय दीजिए, दो मिनट में हम न्याय कर देंगे। ऐसा यहाँ के लोगों का कहना है, जो गुस्सा देखा जा रहा है। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल इतना ही। एक बार फिर से कहूंगा कि ऐसे अपराधियों को संरक्षण देने की जरूरत नहीं है, ऐसे अपराधियों को सीधा एनकाउंटर होना चाहिए। लेते हैं विराम, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल इतना ही, धन्यवाद।